ये तो अंधेरे में तीर चलाने की बात है कि तुक्का लग गया तो लग गया। आप marketing कर रहे हैं, रिजल्ट कम आ रहा है, कोई और marketing कर रहा है, रिजल्ट बहुत बेहतर आ रहा है। लाखों करोड़ों लोग सोशल मीडिया पर अपना टाइम किल कर रहे हैं। तो ऐसे में कंपनीज, तो ऐसा क्या गलती हम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारे पास लीड का कन्वर्जन कम आ रहा है? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बिजनेस के एक्सपेंशन के बारे में। अब आप कहेंगे सर थंबनेल में तो हमने कुछ और पढ़ा था, marketing के बारे में पढ़ा था। फ्रेंड्स, बिजनेस का एक्सपेंशन कब होगा? जब आपका बिजनेस प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस होगा। और प्रॉफिट मेकिंग कब होगा? जब आपके बिजनेस में सेल्स बहुत अच्छी होगी, जो आपके खर्चों को तो पूरा कर ही देती है, साथ साथ आपको प्रॉफिट भी देती है। सेल्स कब अच्छी होगी? जब आपके पास लीड बहुत ज्यादा होंगी। और लीड कब ज्यादा होंगी? जब आप राइट तरीके से marketing करेंगे। लेकिन प्रश्न तो ये उठता है कि सर हम इतना पैसा marketing में इन्वॉल्व करते हैं, इतना पैसा इन्वेस्ट करते हैं marketing में, कहीं ना कहीं वो बेकार हो जाता है और रिजल्ट जो आता है ना बहुत लो होता है। तो आज इसी विषय पर हम बात करते हैं, why marketing is not working for you. आपकी जो marketing है ना वो आपके लिए काम क्यों नहीं कर रही? कोई ना कोई तो ऐसी गलती होगी ना कि आप marketing कर रहे हैं, रिजल्ट कम आ रहा है, कोई और marketing कर रहा है, रिजल्ट बहुत बेहतर आ रहा है। इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो marketing का क्या होता है? मान लीजिए आपने marketing की और दस हजार लोगों तक आपने इंफॉर्मेशन पहुंचाई, केवल उसका टेन परसेंट आपके पास लीड्स आई। मान लीजिए आपके पास लीड आई एक हजार और एक हजार लीड को फॉलो करते करते हमें पता चला कि हमारे पास तीन सौ से चार सौ लोग ही हैं जिन्होंने फॉलोअप में इंटरेस्ट शो किया, और इसी का दस परसेंट मतलब तीस से चालीस लोगों की डील हमारी मैच्योर हुई। कई बार क्या होता है, हमारे बिजनेस की ऑपरेटिंग कॉस्ट इतनी बड़ी होती है कि तीस चालीस सेल्स हमारे खर्चे को पूरा नहीं करती, और यहां तो लगता है कि भाई दस हजार लोगों तक हमारे प्रोडक्ट की जानकारी पहुंची है, उसके बाद भी तीस चालीस लोग। तो ऐसा क्या गलती हम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारे पास लीड का कन्वर्जन कम आ रहा है? क्यों? क्योंकि राइट marketing स्ट्रेटेजी नहीं है। अब राइट marketing स्ट्रेटेजी कैसे होगी, इस बात को समझने के लिए आपको यह समझना होगा doing advertisement rather than marketing. आप क्या कर रहे हैं, आप marketing के नाम पर ना marketing नहीं कर रहे, आप एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं। देखो बहुत बड़ा अंतर होता है marketing में और एडवर्टीजमेंट में। एडवर्टीजमेंट का मतलब क्या है? अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विस या अपने बिजनेस की इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाना। अब जिस व्यक्ति को जरूरत होगी वो आपसे कांटेक्ट करेगा। लेकिन marketing का मतलब क्या है? सही कंज्यूमर तक सही इंफॉर्मेशन पहुंचाना कि हम किस तरह के प्रोडक्ट या सर्विसेज से क्या वैल्यू एडिशन उसको देने वाले हैं। तो यहां पर क्या होगा, advertisement is a promotion of product और सर्विस। एडवर्टीजमेंट क्या है? एक तरह से प्रोडक्ट या सर्विस या ब्रांड या कंपनी की केवल प्रमोशन है, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाना। Advertisement is not an engagement with customer. Advertisement अगर आप करते हैं ना तो कस्टमर एंगेज ही नहीं होता। क्यों नहीं होता? आप इसको इस बात से समझ सकते हैं। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूं दो एडवर्टीजमेंट, आप बताइए उनमें से कौन सी एडवर्टीजमेंट है और कौन सी marketing. Number one,
Metas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen.
Vanity and wardrobe, rust-free termite-free with soundless technology.
And number two, stop. अगर आप अपने घर पर नया मॉड्यूलर किचन बना रहे हैं तो एक बात ध्यान से समझ लीजिएगा, काफी सारे लोग क्या करते हैं, मॉड्यूलर किचन जब बनवाते हैं तो tall unit built in microwave oven वाली लगवा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर free stand microwave, free stand oven रखते हैं। इससे क्या होता है कि जो आपका अप्लायंस है उसकी लाइफ होती है वो घट जाती है, क्योंकि उसको वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं मिलता। तो बिल्ट इन माइक्रोवेव ओवन लगाना चाहते हैं तभी आप अपनी टॉल यूनिट को बिल्ट इन माइक्रोवेव ओवन के हिसाब से बनवाएं। अगर फ्री स्टैंड रखना है तो आप उसको स्लैब पर भी रख सकते हैं या एक शेल्फ लगाकर उसको हैंग करके भी रख सकते हैं। तो ये ऑप्शन ध्यान से समझ लीजिएगा। मेटास लाइफस्टाइल आपके बेहतर किचन के लिए हमेशा इसी तरह से आपको गाइड करता रहेगा। अब आप देखिए, जो सेकंड लेवल पर जो marketing थी वहां पर किसी न किसी कंज्यूमर की किसी न किसी प्रॉब्लम को हमने सॉल्व किया, जिसकी वजह से कंज्यूमर ने हमारे प्रोडक्ट में इंटरेस्ट शो किया और बाय करने के लिए लीड फीड कर दी या अपनी इंफॉर्मेशन हमें दे दी। यहां पर बहुत बड़ा डिफरेंस है कि जब आप बहुत अधिक एडवर्टीजमेंट करते हैं तो जो लीड्स आपके पास आती हैं उसमें रेशियो ऑफ कन्वर्जन बहुत कम होता है, लेकिन जब आप राइट तरीके से marketing करते हैं उससे जो लीड आती है, क्योंकि आप कंज्यूमर की प्रॉब्लम को या उसकी रिक्वायरमेंट को या उसकी डिजायर को फुलफिल कर रहे हैं, तो रिजल्ट बिल्कुल डिफरेंट आता है। इसीलिए ये डिफरेंस समझना बहुत जरूरी था कि एडवर्टीजमेंट और marketing में क्या डिफरेंस होता है। चलिए अब बात करते हैं marketing क्या है। marketing एक वैल्यू एडिशन है, सॉल्यूशन ऑफ अ प्रॉब्लम। किसी भी एक समस्या का क्या समाधान आपके पास है, यह समझना बहुत जरूरी है। अगर आप अपने कंज्यूमर की प्रॉब्लम को समझ जाएं और उसको राइट सॉल्यूशन दें तो वो सॉल्यूशन को बाय करने के लिए तैयार हो जाता है। उसके लिए करना क्या है, उसकी need, desire, requirement and pain point को समझना। मतलब उस ग्राहक की जरूरत क्या है, उसकी इच्छा क्या है, वो किस तरह की चीजें लेना चाहता है, किस तरह की चीजों की उसको जरूरत है, और उस जरूरत को पूरा करने के बाद क्या पेन पॉइंट उसका कवर हो जाता है। जैसे हमारा जो प्रोडक्ट है वो है मॉड्यूलर किचन, और वो भी स्टेनलेस स्टील का। तो कंज्यूमर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि उसके घर में दीमक लग जाता है जब वो किचन लगवाता है। तो दीमक से छुटकारा पाने के लिए हमने प्रोडक्ट क्या किया, स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन। तो क्या हमने एक प्रॉब्लम को सॉल्व किया, उसके पेन पॉइंट को सॉल्व किया, जिसकी वजह से आने वाली लीड हमारे पास और ज़्यादा वेरीफाइड हो गई। और वेरीफाइड लीड पर जब आप काम करेंगे तो जो रिजल्ट है ना वो कई गुना बेहतर होगा। फाइन। इसके बाद नेक्स्ट जो बात है कि हम क्या करते हैं, कई बार marketing के लिए ना आउटडेटेड मेथड का इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखिए, जैसे जैसे समय में परिवर्तन होगा ना, काम करने का तरीका बदलता जाएगा। आउटडेटेड मेथड क्या है, हमने कोई भी रैंडम डेटा उठाया, जैसे हमने डायरेक्टिव उठा ली रेजिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशन की, हमें लगा कि लोग तो यहाँ रह ही रहे हैं इस पूरे पूरे के पूरे जोन में, तो चलो इनको कॉल करते हैं। अब आप बताइए, अगर आप एक हज़ार लोगों को कोल्ड कॉल करेंगे तो कितने परसेंट लोग होंगे? Zero point zero one percent ratio होगा जो लोग आपसे डील करने के लिए बात करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं कि उस व्यक्ति को जरूरत है या नहीं। ये तो अंधेरे में तीर चलाने की बात है कि तुक्का लग गया तो लग गया। तो कोल्ड कॉलिंग आउटडेटेड मेथड है। बल्क मेल, आप देखिए कि मेल का ट्रेंड बहुत ज्यादा है, लेकिन आज भी हमारे देश में ना लोग इंफॉर्मेशन या एडवर्टीजमेंट या marketing के लिए बल्क मेल का इस्तेमाल तो कर लेते हैं, पर जो यूजर है उस तक सारी जानकारी ठीक से पहुंचती नहीं है, तो यूजर फ्रेंडली नहीं होता मेल से। इसीलिए ना तो मेल काम करेगी ना बल्क एसएमएस। एक समय था जब बल्क एसएमएस बहुत बढ़िया काम करता रहा, जब एसएमएस की एक वैल्यू थी, किसी को मैसेज भेजने पर उसको लगता था कि मुझे कुछ इंफॉर्मेशन भेजी है, और लोग मैसेज के लिए रिचार्ज कराया करते थे, किसी से कोई बात करनी है मैसेज भेजा करते थे, और आज मैसेज की कोई वैल्यू नहीं है। आप खुद बताओ, आपने अपने फोन में लास्ट टाइम मैसेज कब देखा था? नहीं ना, आप व्हाट्सएप देखते हैं। तो क्या ये आउटडेटेड मेथड है? अगर आप आउटडेटेड मेथड का इस्तेमाल करते रहेंगे ना, तो आपका एक तो स्लो रिजल्ट होगा और लो रिजल्ट होगा। और अगर स्लो रिजल्ट है और लो रिजल्ट है तो उसका मतलब जितना पैसा आपने marketing में इन्वेस्ट किया है उससे कम आपको रिजल्ट आ रहा है। और कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहेगा कि जितना मैं इन्वेस्ट करूं उससे कम रिजल्ट आए। तो करना क्या है? करना है आपको marketing के नए चैनल्स का इस्तेमाल करना। नए चैनल क्या है? जैसे सोशल मीडिया marketing, आपका फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, गूगल एडवर्ड है, उसके अलावा यूट्यूब है। ये वो तरीके हैं जहां पर लोग ज़्यादा ट्रैफिक के रूप में आपको मिलते हैं। कहते हैं ना कि social media is a time killing machine. Yes, हजारों लाखों करोड़ों लोग सोशल मीडिया पर अपना टाइम किल कर रहे हैं। तो ऐसे में कंपनीज अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन वहां पर लेकर पहुंच रही है, तो आप भी अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, अपनी सर्विसेज की इंफॉर्मेशन लेके वहां पहुंचे, ताकि आप ज्यादा ट्रैफिक में ज्यादा marketing कर सकें। और उसके बाद ऑफलाइन मीट्स, आज भी इसका बहुत बड़ा प्रभाव होता है। जब एक व्यक्ति डायरेक्ट कंज्यूमर से जाके मिलता है, प्रोडक्ट से इंट्रोड्यूस कराता है, सर्विस के बारे में बताता है, तो मीटिंग करने के बाद डील मैच्योर होने के चांसेस कई गुना ज्यादा होती है। इसलिए ऑफलाइन मीटिंग करें। और स्पेसिफाइड मीट, मतलब स्पेसिफाइड मीट का मतलब क्या है कि एक टारगेटेड ऑडियंस से मीटिंग आप करें। ऐसा नहीं है कि कोई भी मिल रहा है, कोई भी बुला रहा है, सबसे बातचीत कर रहे हैं। सबसे पहले समझे अपने कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट क्या है। रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर आपके पास प्रोडक्ट है और वो विलिंग टू बाय है, उसकी डिजायर है और वो उतना पैसा खर्च करने के लिए तैयार है, तभी उससे मीटिंग फिक्स करें। स्पेसिफाइड लोगों से जब आप मिलेंगे ना, तो आपका रेशियो ऑफ मैच्योरिटी कई गुना ज्यादा होगा। जैसे हम किन लोगों से मिलते हैं जिनका नया घर, मकान, कोठी, बंगलो, फार्म हाउस या तो बन रहा है या रिनोवेट हो रहा है, और वो बातचीत करने में पता लग जाता है हमें, तो ऐसे लोगों का रिजल्ट ज्यादा बेहतर होगा, बशर्ते एक व्यक्ति जो नए फ्लैट में पहले से रह रहा है जहां सब कुछ बना हुआ है, है ना। तो हमें जरूरत है स्पेसिफाइड मीट्स करने की, पावर ऑफ रिकमेंडेशन का इस्तेमाल करने की। आपके जो सेटिस्फाइड क्लाइंट्स है ना, उनका रिकमेंडेशन लें, उनसे कहें कि आप मुझे किसी को रिकमेंड करें सर, ताकि मैं ज़्यादा बेहतर तरीके से उस व्यक्ति से बातचीत कर सकूं और उस व्यक्ति की क्रेडिबिलिटी आपकी लीड के साथ जुड़कर आपकी मैच्योरिटी को फास्ट बनाए। उसके अलावा referral, ask for referral with your happy customer. हमें से बहुत सारे लोग अपने हैप्पी कस्टमर से रेफरेंस ही नहीं मांगते हैं। जब जब आप अपने हैप्पी कस्टमर से, सेटिस्फाइड कस्टमर से रेफरेंसेस मांगेंगे तो उनमें से बहुत सारे कस्टमर ऐसे होंगे जो आपको बेहतर रेफर देंगे। जो रेफरल वो आपको देंगे तो उस रेफरल की मैच्योरिटी रेशो भी कई गुना ज्यादा होगा। तो कम बजट में राइट marketing स्ट्रेटेजी को अपनाकर आप आसानी से सही तरीके से सही कंज्यूमर तक पहुंच सकते हैं। और इसका इस्तेमाल हम हमारी कंपनी में ऑलरेडी करते हैं। आप लोग जानते हैं मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जो स्मॉल स्केल सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म से शुरू हुई थी। एक छोटे से शोरूम से हमने शुभारंभ किया था। आज पूरे भारतवर्ष में हम लोग फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम रन कर रहे हैं और हम लोग एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। ये केवल तभी संभव हो पाया जब हमने अपने बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप किया है। और फ्रेंड, दुर्भाग्यवश भारत जैसे देश में ना एक बहुत बड़ी कमी क्या है कि हमारे देश के जो बिजनेस कोचेज हैं, या तो उन्होंने बिजनेस किया नहीं है या वो बिजनेस में फेल होने के बाद लोगों को बिजनेस कोचिंग करा रहे हैं, इसीलिए उनको ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं होता। मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मैं भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार कर सकूं और मैं केवल उन्हीं विषयों पर ट्रेनिंग देता हूं जिसका प्रैक्टिकल मैंने अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट किया है। इसीलिए एक small scale company Metas overseas limited company के रूप में आज एक पूरे भारतवर्ष में एक बड़ी कंपनी के रूप में स्थापित हो चुकी है। उसी अनुभव के आधार पर मैंने आपके लिए डेवलप किया है ROPE, result oriented programme for entrepreneur. इसका अगला ट्रेनिंग प्रोग्राम कब है, उसकी जानकारी के लिए आप बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर कॉल करें और अपनी सीट को जरूर रिजर्व करें। इसके अलावा आपके मन में बिजनेस को लेकर कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं और हमेशा कहता हूं कि रोप है तो होप है, रोप है तो होप है।